हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के टाइमली अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी दबाएँ, जिससे कोई भी वीडियो या आवश्यक जानकारी आपसे मिस ना हो पाए। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं Vaibhava Nath Sharma और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल vaibhava1। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 5 मई के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2076 मास चल रहा है बैसाख का, तिथि शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि है, रविवार का दिन है, नक्षत्र है भरणी, योग है सौभाग्य और करण है किंस्तुघ्न। तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए संतान सुख और सहयोग बना रहेगा, परिवार में हर्ष उल्लास की स्थिति रहेगी, आपकी चिंता, आपके तनाव, आपके स्ट्रेस में कमी आएगी, स्वास्थ्य का पक्ष भी अच्छा रहेगा। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए हनुमान चालीसा का पाठ आपको जरूर करना चाहिए और अगर आप कोई यात्रा पर जाना चाहते हैं तो आज का दिन इस लिहाज से बहुत शुभ दिन कहा जा सकता है। वृषभ राशि। वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए माता-पिता के स्वास्थ्य की चिंता आपको परेशान कर सकती है। कार्यक्षेत्र में भी कुछ अनावश्यक विघ्न बाधा की स्थिति रहने वाली है, उससे बचने के लिए आपको थोड़ा सा सावधानी से आज काम करना चाहिए। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए भगवान गणेश की पूजा आराधना करें और कोई अगर आपको लालच प्रलोभन देता है किसी काम के लिए तो लालच से आपको बचना चाहिए। गणेश चालीसा का पाठ आज आप जरूर करिए। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए जीवन साथी के साथ संबंधों में तनाव की स्थिति, लड़ाई झगड़े, वाद विवाद की स्थिति बनी रहने वाली है। व्यापारिक स्थिति को सुधारने के लिए आपको भी थोड़ा सा और समय लगेगा, बहुत मेहनत की स्थिति आपको, मेहनत आपको करनी पड़ेगी। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए देवी दुर्गा की पूजा आराधना करना, दुर्गा चालीसा का पाठ करना आपके लिए बहुत ही आवश्यक होगा। आज आप लंबी दूरी की यात्रा न करें, परिवार के साथ रहें तो ज़्यादा उत्तम है। कर्क राशि। कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए आर्थिक स्थिति में सुधार के लिए आपको मेहनत करनी बहुत ज़रूरी है। जब तक आप सीरियसली अपने काम में इन्वॉल्व नहीं होंगे तब तक आप फाइनेंशियली साउंड नहीं हो पाएंगे, सेटल नहीं हो पाएंगे। आप जो कुछ भी काम करेंगे, जो भी प्रयास करेंगे, उससे आपके आसपास के लोग, आपके ऑफिस के लोग प्रभावित ज़रूर रहेंगे। आपके कार्य की सराहना की जाएगी, आपके प्रयासों की सराहना की जाएगी। भगवान महादेव की पूजा आराधना करना, शिव महिम्न स्तोत्र का पाठ करना आपको लाभ देगा। क्रोध और उत्तेजना से आज आपको बचना चाहिए। सिंह राशि। सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए प्रॉपर्टी से रिलेटेड, शेयर से रिलेटेड काम में आज आपको फ़ायदा मिल सकता है। इस तरीके के किसी भी इन्वेस्टमेंट से आप फ़ायदा ले सकते हैं। थोड़ा सा आज आपको कठिनाई आपके शत्रु पक्ष की तरफ से आएगी, उनकी तरफ से आपको थोड़ा अलर्ट रहने की ज़रूरत है। काम में कुछ अचानक बड़ा फ़ायदा हो जाए ऐसी स्थिति भी आपके लिए बनती है। आदित्य हृदय स्त्रोत का पाठ करें और किसी भी व्यक्ति को अनावश्यक परेशान करने से, टॉर्चर करने से बचना चाहिए। कन्या राशि।
कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए आपको अपने परिवार की जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए पहले से कहीं ज़्यादा आज कुछ मेहनत करनी पड़ेगी और कुछ शॉपिंग भी अपनी फैमिली के लोगों की ज़रूरत को देखते हुए आपको आज करानी पड़ सकती है। भगवान विष्णु की पूजा आराधना करना, पुरुष सूक्त का पाठ करना आपको लाभ देगा। आपकी जो कार्य की जिम्मेदारियां हैं, पारिवारिक जिम्मेदारियां हैं, उनसे विमुख नहीं होना चाहिए। तुला राशि। तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए प्लानिंग के काम में, नीति निर्माण के काम में आगे के कार्यों को रूपरेखा देना, आपके फ्यूचर की प्लानिंग करना, अपने बिजनेस को सामने रखते हुए, बिजनेस को ध्यान में रखते हुए, वो बहुत आसान नहीं होगा। तो आज बहुत टफ सिचुएशन रहने वाली है आपके वर्क प्लेस में, आपके कार्यक्षेत्र में। बहुत समझदारी से काम करिए। माँ लक्ष्मी की पूजा आराधना करें, श्री सूक्त का पाठ करेंगे तो बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। काम में जरा भी लापरवाही नहीं होनी चाहिए। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जातक लोग आप कोई नए वाहन आदि को खरीदने का विचार बना सकते हैं। आत्मविश्वास में कमी आपके लिए बहुत सारी परेशानियों को आज लेकर के आएगी, तो अपने कॉन्फिडेंस में, आत्मविश्वास में, विल पावर में कमी मत होने दीजिए। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए बजरंग बाण का पाठ आपको ज़रूर करना चाहिए, ये आपको बूस्टअप रखेगा और अगर कोई हेल्थ इश्यूज हैं तो उनको इग्नोर मत करिए। धनुराशि। धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए सभी मीटिंग्स के जो भी आपने प्रो-, प्रोग्राम बना रखे हैं वो आपको टाइम पर करना चाहिए। आज थोड़ा सा वाद विवाद, लड़ाई झगड़े की स्थिति सामने आ सकती है। आपको अचानक बहुत गुस्सा आएगा, क्रोध आएगा, किसी की छोटी सी बात पे भी आज आप बहुत एग्रेसिव हो जाएंगे, तो इस तरीके की चीज़ों को करने से बचना चाहिए। ये आपका, अ, जो शुभ ऊर्जा है आपकी, उसको ये न-, नष्ट करेगा, उसको प्रभावित करेगा। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करना चाहिए और किसी भी परिस्थिति में आपको अपनी हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। मकर राशि। मकर राशि वाले जातक लोगों के लिए संतान के स्वास्थ्य को लेकर के आज आप थोड़ा सा परेशान हो सकते हैं। संतान के साथ आपके रिलेशन भी कुछ खराब हो, ऐसी स्थिति होती दिखाई देती है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए संतान गोपाल मंत्र का जाप करें और अपने कॉन्फिडेंस में, उत्साह में कमी मत होने दीजिए। कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए व्यापार में जो भी कुछ रुके हुए प्रोजेक्ट थे, अगर आज उनको आप दोबारा से शुरू करने का प्रयास करते हैं तो उसमें आपको आज बड़ी सफलता मिल सकती है। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए दुर्गा चालीसा का पाठ आपको करना चाहिए और किसी से कोई बहुत बड़ी उम्मीद नहीं लगानी चाहिए। मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए पारिवारिक सुख सुविधाओं में वृद्धि के संकेत दिखते हैं। माता पिता के स्वास्थ्य में जो भी समस्या चल रही थी वह समाप्त होगी। उनका आशीर्वाद, उनकी कृपा आपके साथ बनेगी। परिवार के लोगों का बहुत अच्छा सहयोग और समर्थन आपको प्राप्त होगा। आज के दिन को शुभ बनाने के लिए अगर आप श्री कृष्ण सहस्त्रनाम स्तोत्रम का पाठ करें तो आपको बहुत अच्छा लाभ मिल सकता है। निवेश के दृष्टि से आज का दिन बहुत शुभ नहीं है, तो इन्वेस्टमेंट से आपको बचना चाहिए।
तो दोस्तों, ये तो बात रही आज के बारह राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियाँ क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, और आज के महा उपाय में भी आपको मैं कुछ अलग-अलग चीज़ों से बचने का कुछ उपाय और टोटका बताऊंगा। ख़ासतौर पर आज चिंता मुक्ति के लिए, टेंशन हटाने के लिए, कुछ परेशानी है, दिमाग में आपने स्ट्रेस ले लिया, चिंता आपको हो गई, तो चिंता से मुक्ति के आज हम लोग कुछ उपाय और टोटके जानेंगे। आइए जानते हैं कैसे। अधिकतर परिवार पारिवारिक कारणों से दिमाग बहुत ही उत्तेजना में आ जाता है। परिवार की किसी समस्या या लेन देन से अथवा किसी रिश्ते नाते को लेकर के दिमाग एकदम उद्वेलित होने लगता है। ऐसा लगने लगता है कि दिमाग फट पड़ेगा। इसका एक अनुभूत टोटका है कि जैसे ही टेंशन हो, एक लोटे में या एक जग में पानी ले करके उसके अंदर चार लाल मिर्च की बीज डाल करके अपने सिर के ऊपर से सात बार घुमा करके इसको घर से बाहर कहीं सड़क पर फेंक दिया जाए तो तत्काल प्रभाव से आपको आराम मिल जाएगा। ये आप खुद भी अपने लिए भी कर सकते हैं या परिवार के किसी व्यक्ति को बार-बार अगर टेंशन दिमाग पे तुरंत चढ़ती हो तो उनके लिए भी ये उपाय किया जा सकता है। दूसरा उपाय यह है कि अगर आपके बच्चे को बार-बार नज़र लगती है तो आपको चाहिए कि उसके गले में रीठे के एक फल को काले धागे में डाल करके उसके गले में आप मंगलवार या शनिवार को पहना दें। जो सतरीठा होता है जिससे महिलाएं बाल वगैरह धोती हैं, तो रीठे का जो बीज होता है वो रुद्राक्ष की तरह होता है, तो उस बीज को जो है रीठे के दाने को जो है एक काले धागे में डाल करके मंगलवार या शनिवार को बच्चे के गले में पहना देंगे तो उसको नज़र नहीं लगेगी। दूसरा उपाय यह है कि अगर आप नज़र दोष से स्वयं मुक्त होना चाहते हैं तो सूती कोरे कपड़े में सात बार वार करके सीधे टांग के नीचे से निकाल करके आग में झोंक दीजिए। एक सूती कोरे कपड़े को ले लीजिए, उसको सात बार उतार करके सीधी टांग के नीचे से निकाल करके, पैर के नीचे से निकाल करके आग में डाल दीजिए। तो सिर से उतारिए, पैर के नीचे से निकाल करके, ताकि जो कुछ भी नज़र दोष है वो पूरी बॉडी से होकर के निकल जाए और उसको आग में डाल करके जला देना चाहिए। यदि नज़र होगी तो कपड़ा जल जाएगा और जलने में बदबू बिल्कुल भी नहीं आएगी। ये प्रयोग बुधवार या फिर शनिवार को ही किया जाना चाहिए। दूसरा टोटका है कि यदि कोई बच्चा नज़र दोष से बीमार रहता हो, उसका समस्त विकास रुक गया हो। कई बार क्या होता है <clears throat> कि नज़र वगैरह का दोष इतना स्ट्रांग हो जाता है कि बच्चे की ग्रोथ रुक जाती है, बच्चा अंदर से सूखने लगता है, जिसको सुखंडी रोग भी कहा गया है। कई बार वो और भी दूसरे कारणों से होता है और नज़र के कारण से भी होता है। तो ऐसे में फिटकरी और सरसों को बच्चे के ऊपर से सात बार उतार करके चूल्हे में डाल देना चाहिए, झोंक देना चाहिए। इससे जो कुछ भी नज़र वगैरह होगी वो उतर जाएगी। यदि ये सुबह, दोपहर और सायंकाल तीनों समय किया जाए तो एक ही दिन में नज़र का दोष उतर जाता है और ये उपाय भी शनिवार को करें तो ज़्यादा उत्तम होता है।
मानसिक परेशानी को दूर करने के लिए एक दूसरा उपाय है, उसमें करना ये होता है कि रोज़ हनुमान जी का पूजन करें, हनुमान चालीसा, बजरंग बाण और हनुमानाष्टक का पाठ करें। प्रत्येक शनिवार को हनुमान जी के मंदिर में जाकर के हनुमान जी के सामने दीपक जलाएं। अगर वहाँ हनुमान मंदिर में शनि देवता की शिला का स्वरूप है तो उस शिला के ऊपर आपको सरसों का तेल चढ़ाना चाहिए, शनि देवता की मूर्ति पर नहीं। अपनी पहनी हुई कोई चमड़े की एक जोड़ी चप्पल किसी गरीब को शनिवार के दिन आप दान करते हैं तो इससे भी मानसिक समस्या, परेशानी, तनाव जो है वो दूर हो जाती है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि ये छोटे-छोटे उपाय और टोटके आपको बहुत पसंद आते होंगे। आप सभी लोगों से ये आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल Vaibhava1। नमस्कार।
मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Vaibhava1। हर दिन अपलोड होने वाले मेरे चमत्कारी टोटकों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और टाइमली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को भी दबाएं, जिससे नए वीडियोस की जानकारी आपको समय से प्राप्त हो सके। धन्यवाद। मित्रों, यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूं, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।